Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे जो भी छात्र BA 1st semester में है, फर्स्ट सेमेस्टर में है, उनके लिए हम Sociology का पेपर लेके आए बेटा, Sociology का, जिसमें हम देखेंगे मोस्ट Important question एग्जाम में पूछे जाते हैं। जो हमने आपको Important question दिए एग्जाम के लिए, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, उन क्वेश्चनों के answer आपको करा रहे हैं। बिल्कुल शॉर्ट में आप कैसे इन क्वेश्चनों को याद करेंगे, आसानी विधि से आप कर पाएंगे। बुकों में, नोट्स में बहुत ज्यादा बड़े-बड़े क्वेश्चन होते हैं, इनका हम शॉर्ट में आपको समझा रहे हैं और आप आसानी से पेपर में करके आएंगे। इसी तरीके से आप हमारे नोट्स को भी डाउनलोड कर पाएंगे। ये जो नोट्स देख रहे हैं आप इसको भी डाउनलोड कर पाएंगे। नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जिसका नाम है टेलीग्राम। पहले टेलीग्राम को ज्वाइन हो जाना और टेलीग्राम में आपको क्या मिल जाएगा बेटा, नोट्स का लिंक मिल जाएगा, वहां से जाके डाउनलोड कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है बेटा। दोस्तों को शेयर कर देना, कोई भी दिक्कत है तो हमसे पूछ सकते हो, ठीक है। और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारा व्हाट्सएप नंबर दे रखा है, उस पर हमसे कॉन्टेक्ट कर सकते हो। देखो यहाँ बोला गया है, देखो समाज के प्रकार को बताइए, तो समाज के प्रकार आपको बताना है। अब देखो क्वेश्चन इस प्रकार से आएगा कि समाज के प्रकार को बताइए, स्पष्ट करो कितने प्रकार के समाज होते हैं, तो आपको मैं शॉर्ट में बता रहा हूं, ठीक है। देखो समाज के यहाँ से हेडिंग डालेंगे, उत्तर लिखेंगे, उत्तर लिखने के बाद लिखेंगे समाज के विभिन्न प्रकार का उल्लेख निम्नलिखित रूपों से किया जा सकता है। तो हमें प्रकार पूछे हैं तो प्रकार को एक्सप्लेन करेंगे। नंबर एक देखो, नंबर एक होता है सरल समाज, दूसरा होता है जटिल समाज, फिर होता है सभ्य समाज, एक होता है आदिम समाज, एक होता है कृषक समाज, एक होता है औद्योगिक औद्योगिक समाज। मैं आपको बिल्कुल एक्सप्लेन करूंगा सारे समाजों के बारे में, चिंता करने की जरूरत नहीं है। आपके पेपर में जब भी समाज आए, समाजों के प्रकार बताओ, तो प्रकार सारे बताने की जरूरत नहीं है, आठ की आठ प्रकार बताने की जरूरत नहीं है आपको। और ज्यादा में ज्यादा आप सिर्फ चार, पांच से छह कर आना, बस पांच से छह करके आ जाना समाज, आप एक्सप्लेन कर देना बस। मैं आपको समझा दे रहा हूं। जैसे सरल समाज क्या होता है, सरल समाज की, सरल समाज डालेंगे हेडिंग और लिखेंगे आगे, देखो आगे लिखेंगे कि समाज, समाज देखो कह रहा है सरल समाज वे समाज हैं जिनकी संरचना और प्रकार सरल होते हैं। मतलब जिनके प्रकार, मतलब जो प्रक्रिया है, ये संरचना है, वो क्या होती है, सरल होती है, सरलता से की हुई होती है, उसके लिए हम सरल समाज कहते हैं। जो सरलता से हो, उसकी संरचना प्रक्रिया सरल हो, उसे हम सरल समाज कहते हैं। इस प्रकार से याद कर लो, बस हो गया याद। चलो अब जटिल समाज किसे कहते हैं, वे समाज है जिनकी संरचना और प्रक्रिया जटिल होती है, जटिलता के लिए के लिए है। जैसे ही मैं आपको बता दूं सिंपल तरीके से, वे समाज जिनकी संरचना और प्रक्रिया जटिल होती है वो जटिल समाज कहलाते हैं, जिसकी समाज की संरचना और प्रक्रिया सरल होती है वो सरल समाज कहलाते हैं। याद हो गया दोनों की परिभाषा। चलो अब देखो तीसरा होता है सभ्य समाज। अब बे देखो कह रहा है ये वे समाज है जो जनसंख्या, देखो जनसंख्या, क्षेत्र एवं सामाजिक संपर्कों की विधियों की दृष्टि को या दृष्टि से काफी बड़े होते हैं। मतलब कह सकते हैं सामाजिक संपर्कों की परिधि की दृष्टि से काफी बड़े होते हैं और जिनकी प्रौद्योगिकी एवं अर्थव्यवस्था काफी विकसित और या फिर तथा सामाजिक कार्यों का पर्याप्त विशेषीकरण का होता है, ठीक है। अब यहाँ आपको बस ये हो सके तो इसको पढ़ लेना, शॉर्ट शॉर्ट अच्छी वाले एक बार देख लेना एक्सप्लेन करके, मैं आपको दोबारा से बता दे रहा हूँ कि ये वे समाज होते हैं, सभ्य समाज वे होते हैं जो जनसंख्या क्षेत्र और सामाजिक संपर्कों की परिधि की दृष्टि से काफी बड़े होते हैं, मतलब कि जनसंख्या की दृष्टि से काफी बड़े होते हैं। इस प्रकार से याद करो, ये वे समाज होते हैं जो जनसंख्या की दृष्टि से काफी बड़े होते हैं, जिनकी औद्योगिक और आर्थिक, आर्थिक, आर्थिक व्यवस्था काफी विकसित तथा काफी विकसित, ऐसे लिख दो, काफी विकसित तथा सामाजिक कार्यों का पर्याप्त विशेषीकरण करता है, यह विशेषीकरण होता है। इस प्रकार से याद कर लेना, ठीक है। उसके बाद में यहां देखो करेंगे पांच, चौथा पॉइंट लिखेंगे कि जो, जो आधुनिक समाज होता है, आदिम समाज जिसे बोलते हैं, आदिम समाज वे समाज होते हैं जो जनसंख्या क्षेत्र और सामाजिक संपर्कों की परिधि की दृष्टि से छोटे होते हैं, ठीक है। सभ्य वाले बड़े होते हैं और आधुनिक वाले छोटे होते हैं, जिनकी औद्योगिक और अर्थव्यवस्था सरल होती है, ठीक है, औद्योगिक व्यवस्था सरल होती है, ठीक है, तथा इनमें सामाजिक कार्यों का कम विशेषीकरण होता है, ठीक है, विशेषीकरण होता है, यह पाया जाता है, बात वही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट पॉइंट पर डालेंगे हेडिंग पांचवा, वो होता है कृषक समाज। कृषक समाज कौन सा समाज होता है? तो देखो बे समाज, बे ग्रामीण लोगों या बे ग्रामीण लोग जो जीवन विवाह के लिए अपनी भूमि पर नियंत्रण पाए जाते हैं और उसे जोतते हैं कृषि करके, ठीक है, कृषि जिनके जीवन का अभिन्न अंग होता है, मतलब कि <coughs> उनके कृषि के अलावा कुछ और नहीं होता, वो कृषक समाज कहलाते हैं, के लोग कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला है औद्योगिक समाज, ये वे समाज हैं जो जनसंख्या क्षेत्र एवं सामाजिक संपर्कों की परिधि की दृष्टि से काफी बड़े होते हैं और इनकी प्रौद्योगिकी और अर्थव्यवस्था काफी विकसित प्रकार की होती है। जो उद्योग करेंगे तो विकसित तो होंगे ही होंगे वो। उसके बाद है जन जनजातीय समाज क्या होता है। जनजातीय समाज की बात करें, प्रत्येक जन, जन जनजाति का एक भौगोलिक क्षेत्र में ही विकसित होता है। यहां बोला गया है प्रत्येक जनजाति का एक भौगोलिक क्षेत्र में ही निवास होता है, सॉरी निवास होता है, जिसकी देखो कह रहा है जिसकी एक समान संस्कृति, भाषा, राजनीतिक संगठन एवं व्यवसाय होता है और एक जनजाति के सदस्य अंतर्निहित कह सकते हैं अंतर्विवाह के नियमों का पालन करते हैं। इसको हमारे डालेंगे जनजाति समाज के बारे में। नेक्स्ट पॉइंट आता है, ठीक है, परंपरागत समाज कौन सा होता है। देखो इसमें धर्म, नैतिकता, प्रथा, प्रथा एवं परंपरा और जन्मत जन्म और भाग्यवादियों एवं रूढ़िवादिता का विशेष महत्व होता है तथा सामाजिक गतिविधियों एवं सामाजिक परिवर्तनों की गति काफी धीमी होती है। इस पॉइंट डालेंगे। उसके बाद नवा पॉइंट में लिख देंगे मुक्त समाज क्या होता है। मुक्त समाज हेडिंग डालने के बाद लिखेंगे इसका तात्पर्य है खुला समाज। मुक्त समाज का मतलब है खुला समाज। इस समाजों में धन, शिक्षा और व्यक्ति गुण और योग्यता आदि का विशेष महत्व होता है। ऐसे समाज प्रति प्रगतिशील एवं परिवर्तनशील होते हैं। इतना हेडिंग लाने के बाद में बस ये आप यहां से नौ पॉइंट मैंने लगवाए हैं, आपको लिख लेना और याद करना बार बार याद करके। ये जो नौ पॉइंट है इसको ज्यादा में ज्यादा पांच से छह कर लेना, जो आपको सरल लगे, जो आपको सरल लगे पांच से छह याद कर लेना बस, ठीक है। नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे सरल और देखो सरल और जटिल समाज में अंतर क्या क्या होता है, वो हम एक्सप्लेन करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.